जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं भी बहुत बेताब हूँ कि कैसे अपनी इतनी ज़बरदस्त बात को कैसे पेश करूँ। मैं उसी उसमें <laughs> थोड़ा सा डूबा हुआ हूँ। मेरे जो भी साथी जूम में ज्वाइन है वो अगर अपना वीडियो ऑन कर सकें तो मेरा थोड़ा अनुरोध रहेगा कि मैं उनके चेहरे को देखकर कुछ ज़्यादा एनर्जी प्राप्त कर पाऊँगा। तो आज दो अच्छी बातें बताने वाला हूँ मैं। उनसे पहले मैं बात बताना चाहता हूँ, जहाँ वत्सल भीलवाड़ा की बात कर रहे थे कि भीलवाड़ा जाने के लिए हम सब बेताब है। और हम भी आ, मतलब मैं कहूँगा कि कभी भी मैंने इस उत्साह से कभी आमंत्रित नहीं किया यूँ कि भाई आओ ठीक है, बल्कि कई बार तो मैं मना कर देता हूँ कि क्या ज़रूरत है आने की, अपने को काम करना है। पर इस बार जो आमंत्रण की इच्छा जो अंदर से पैदा हो रही है वो बड़ी अजीब सी इच्छा है, और जो तैयारियाँ चल रही है वो इतनी सुंदर है कि उनको शब्दों में बयां करना बहुत कठिन काम है, शब्दों में बताना बहुत कठिन काम है, क्योंकि हम प्रतिदिन कुछ न कुछ उसमें जोड़ते जा रहे हैं, कुछ ऐड करते जा रहे हैं, कुछ उसको बेहतर करते जा रहे हैं। अब आप कल्पना कर सकते हो कि वहाँ क्या-क्या होने वाला है। अ, अ, मैं उदाहरण के लिए एक छोटी सी चीज बताना चाहता हूँ। हमने एक लाख फूलों के पौधे मंगवाए हैं ताकि आप जब आओ तो पूरा आरसीएम वर्ल्ड फूलों से खिला हुआ हो। पूरे आरसीएम वर्ल्ड को तुलसी पेंट से पेंट करवाया जा रहा है, पूरे आरसीएम वर्ल्ड को, एक कोना भी उसमें बाकी नहीं रहना चाहिए। तो पेंट होता है तो उसके कुछ जो भी छोटे मोटे रिपेयरिंग वगैरह है उसको कंप्लीट किया जा रहा है। सारे डायरेक्शंस, किस चीज का कहाँ स्वरूप होना चाहिए, कैसे उसकी एंट्री अच्छी होनी चाहिए, कैसे उसका, वो सारी चीजें चेंज की जा रही है। और एक्टिविटीज के नाम पर भी बहुत सारी एक्टिविटीज, वहाँ जब आप आएँगे तो नॉर्मल सेलिब्रेशन प्रोग्राम या ऐसा सेमिनार जैसा नहीं है, उसको हमने नाम दिया है आरसीएम कार्निवल, जहाँ की बहुत सारी एक्टिविटीज होती है। वहाँ पर आपको जुम्बा करने को मिलेगा, मॉर्निंग में जुम्बा करने को मिलेगा, वहाँ एक वो कोच रहेगा जो जुम्बा करवाएगी आप सबको। वहाँ अपन मैराथन, मैराथन की प्लानिंग कर रहे हैं, एक आरसीएम कैंपस में उसको डिजाइन किया गया है कि कहाँ से कहाँ, कल ही हम उसमें लगे होते हैं कि मैराथन कहाँ कराना चाहिए, कैसे।
Other activities hall of fame करके आजकल एक होता है जहाँ आपकी विशेष सम्मान मिलता है, उस तरह की चीज़ें डिज़ाइन की जा रही है। बहुत सारे पवेलियंस बनाए जा रहे हैं जहाँ डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़, बहुत सारे सेल्फी अलग अलग डिज़ाइन, सेल्फी नॉर्मल सेल्फी नहीं अलग अलग बहुत ही अट्रैक्टिव सेल्फी, झूले और टैलेंट शो तो है, बहुत सारी हमारे पास रजिस्ट्रेशन भी आ चुके ऑलरेडी जिनको हम तो टैलेंट शो जैसे प्रोग्राम है, रंगोली कंपटीशन जैसे प्रोग्राम है तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। इसको अगर मैं बयां करूँ तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि मान लीजिए आप किसी अच्छी शादी में जाते हैं तो वो आनंद भी आपको वहाँ मिल जाएगा। आप किसी अच्छे टूरिस्ट प्लेस पे घूमने जाते हैं, वो आनंद भी आपको मिल जाएगा। आप कहीं अच्छे दोस्तों के साथ पार्टी मनाने जाते हैं, वो आनंद भी आपको मिल जाएगा। आप आरसीएम की किसी अच्छी सेमिनार मीटिंग में जाते हैं, ट्रेनिंग में जाते हैं, तो वो लगभग लगभग पाँच दस सेमिनारों जितना मसाला आपको वहाँ पर मिल जाएगा। और भी मैं क्या क्या कहूँ, हमें जीवन की दिशा मिल जाएगी, हमें रॉयल्टी आने का रास्ता मिल जाएगा, हमारी टीमों को हम मोटिवेट कर पाएँगे, हमारी आगे का फ्यूचर प्लानिंग कर पाएँगे, हम आरसीएम का प्रचार प्रसार कर कर पाएँगे, हम दुनिया को दिखा पाएँगे कि आरसीएम क्या है। तो ऐसी बहुत सारे अट्रैक्शंस है आरसीएम वर्ल्ड के। और सबसे बड़ा अट्रैक्शन जो मैं बताता हूँ, जिसकी क्यों मैं क्यों इतना उतावला हूँ, क्योंकि मैं ऐसी ज़्यादा चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ, लेकिन मैं इतना उतावला क्यों हूँ, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि आरसीएम में जो हाइट हमें जो टच करनी है और जो ग्रोथ हमें लानी है, उसका मार्ग मुझे दिखाई दे रहा है। और आरसीएम की एक मजबूती मुझे दिखाई दे रही है कि यहाँ से हमें आरसीएम की एक बहुत मजबूती स्थापित होने वाली है। इसलिए मैं ज़्यादा, मुझे अट्रैक्शन ज़्यादा है। और इतनी सारी एक्टिविटी वहाँ करने का रीज़न ये है कि अगर हम बाहर सेमिनार करते, बाहर इवेंट करते, तो हम एक टेम्परेरी सजावट करते कि चलो यहाँ पर ये टेंट लगा दो, यहाँ पे कुछ फूल लगा दो, यहाँ पे कुछ लगा दो, क्योंकि हमें दो दिन इवेंट करके जाना है। पर ये अपना घर है, ये ऊर्जा का क्षेत्र है, ये तो वहाँ अपनी चीज जब बन रही है तो वहाँ हम स्थायी चीजें भी बहुत सारी कर रहे हैं। टेम्परेरी तो है थोड़ी बहुत, लेकिन स्थायी चीजें हम बहुत कर, कर रहे हैं। और।
इतना सब कुछ बताने के बाद भी लगता है कि मैं पूरा शायद बता नहीं पाया हूँ, ऐसा मुझे महसूस होता है। पर जब इतना सब कुछ हो रहा है तो उसके बाद जो ख्याल आता है वो ये आता है कि इतनी सारी तैयारियों को एक इवेंट करके और तो उसकी पूर्ति नहीं की जा सकती भाई। तो फिर हमने पूरी उसी समय डिसाइड हो चुका है कि साल में तीन चार इवेंट तो ऐसे ज़बरदस्त वाले करने ही करने हैं वहाँ पर, हर साल। क्योंकि इतनी जो तैयारियाँ कर रहे हैं उसका तो पूरा प्रतिफल तो लेना पड़ेगा ना, उसका लाभ तो लेना पड़ेगा। अपन तो बढ़िया आदमी तो बढ़िया तो एक एक पैसा का निचोड़ निकालता है। और अपन जहाँ इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, इतनी तैयारियाँ कर रहे हैं, इतनी एनर्जी लगा रहे हैं, पूरी टीम इसी में लगी हुई है। तो फिर डिसाइड किया कि साल में तीन चार शानदार इवेंट वहाँ करनी करनी है ताकि लोग वहाँ आए, मज़ा लें, अपना मोटिवेट हो, प्रचार प्रसार हो, सब कुछ हो। तो ये तो एक बात हुई जो बेसिक बातचीत है। अब मैं दो अच्छी खबर जो मुझे बतानी है वो बता देता हूँ। ये तो थी, इसको क्या कहेंगे, ये तो न्यूज़ ब्रॉडकास्ट कह दो। अब अब जो मैं आज जो जिसके लिए हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं एक तरह से, वो बात कह देता हूँ। तो ये जो मैंने पहले कही उस हिसाब से आप अपनी अपनी तैयारियों को आप समझ सकते हैं कि आपको कितनी तैयारियाँ और बढ़ानी है, क्या करना है। मैं ज़्यादा क्लियरली इसलिए भी बता रहा हूँ कि आप मुझे फिर बाद में मत ये कह देना कि यार आपने इतना नहीं बताया था कि इतना सब कुछ है, नहीं तो हम और ज़्यादा तैयारी करते हैं। तो मैं बहुत साफ बता रहा हूँ, बाद में मत कहना मुझे, मैं आपको अच्छी तरह से बता रहा हूँ। जीवन का मतलब गजब का आनंद, उत्सव, बिजनेस की ग्रोथ, सब कुछ सब कुछ सब कुछ वहाँ होने वाला है। तो अब मेरी जिम्मेदारी नहीं है, आप ये कहने का अधिकार नहीं रखते हो कि आपने ठीक से नहीं बताया, नहीं तो हम और तैयारी कर सकते थे, हम और लोगों को ला सकते थे। यह आके पता चलता है चाची याद आ रही, मामा याद आ रहा, दोस्त याद आ रहा, भाई वो आपकी इच्छा है। मैं पहले से आपको बहुत अच्छी तरह से बता रहा हूँ कि बहुत ही गजब अजब गजब का होने वाला है। बाईस साल के इतिहास में वो चीज़ न हुई कभी भी, तैयारी ऐसी की नहीं गई हम हमने। अब जो हमारा चल रहा है, जिसको हमने अभी नारा दे रखा है, भीलवाड़ा चलो आगे बढ़ो, उस नारे में भीलवाड़ा चलो में जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है कि आपको पंद्रह हजार परचेज वॉल्यूम तीन महीनों में करना है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में। ये एक क्राइटेरिया है कि ये जो करेंगे वो शामिल हो सकते हैं।
तो जो तीन महीनों में पंद्रह हज़ार का परचेज वॉल्यूम कंप्लीट कर रहे हैं, उनको एक चीज़ आज और अपन तोहफा दे रहे हैं। ये घोषणा आज की। ये इवेंट का अट्रैक्शन तो है ही, इनॉग्रेशन सेलिब्रेशन में शामिल होने का अट्रैक्शन तो है ही, पर आज एक और, जब इतनी बड़ी घटना हो रही है, इतना सब कुछ हो रहा है, तो ऐसे साथियों को कुछ और करना चाहिए, तो और बहुत अच्छे तरीके से करना चाहिए, और उसमें कुछ और भी अच्छी अच्छी चीजें अपने आप जुड़ती जा रही है। तो अपन क्या कर रहे हैं कि जो भी साथी ये पंद्रह हजार परचेज वॉल्यूम कर लेंगे इकतीस दिसंबर से पहले पहले, तीनों महीनों का मिलाकर, उनको एक क्लब बनाया जा रहा है, इनॉग्रल फाउंडर क्लब। क्लब का नाम क्या है? Inaugural founder club. तो ये जो भी साथी होंगे इस क्लब के सदस्य बन जाएँगे। और आप समझ सकते हैं कि किसी भी इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का और इतने बड़े आरसीएम का फाउंडर क्लब मेंबर बनना, और ये तो अंतिम मौका है क्योंकि दिसंबर तो वापस आ नहीं सकता है, इनॉग्रेशन भी बार बार हो नहीं सकता है, और ये चीज भी बार बार नहीं हो सकती है। तो इनको इसमें सदस्य लेने ता लेने का एक मौका ये एक अपन और दे रहे हैं, ताकि पंद्रह हजार परचेज वॉल्यूम करने वाले को सपोज कोई ऐसे भी साथी हो सकते हैं कि जो अभी नहीं आ पा रहे हैं, पंद्रह हजार तो कर रहे हैं या कर सकते हैं, लेकिन आने का कोई भी कारण हो सकता है, कारण बहुत सारे होते हैं, तो अभी नहीं आ पा रहे हैं मान लीजिए, तो अपन उसके लिए क्या कर रहे हैं कि ये क्लब बना दिया गया और क्लब में बहुत सारे बेनिफिट दिए जाएँगे फ्यूचर में, ये परमानेंट रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और लाइफ टाइम ये मेंबरशिप रहेगी, बशर्ते कि एक हजार रुपए की खरीदी जारी रहनी चाहिए। ये टर्म्स कंडीशन चेंज भी हो सकती है, देखिए ये, ये अलग बात है, ये सबकी राय से जो भी होता है, पर एक मोटे तौर पे मैं बता रहा हूँ, ये सदस्यता जारी रहेगी और इस सदस्यता में इनको विशेष बेनिफिट जो है दिए ही जाते रहेंगे हमेशा के लिए, हमेशा के लिए दिए जाते रहेंगे इनको, कुछ न कुछ, कुछ न कुछ, कुछ न कुछ, जब भी कोई इवेंट होगी, कभी कोई बात होगी, कोई भी, तो एक ऐसी बढ़िया सदस्यता। और सबसे बड़ी बात है कि हमें एक आरसीएम के मजबूत साथियों की जो फौज बनानी है, हमें एक परिभाषित फौज की ये फाउंडर साथी है जो अभी इस आरसीएम के माध्यम से नए भारत का निर्माण करने का एक पक्का संकल्प रखते हैं, तो हमें एक मजबूत फौज का निर्माण करना, तो ये एक तरह से उस फौज के सिपाही के रूप में रजिस्टर्ड हो जाएँगे अपन, तो क्लब मेंबर भी मत बोलो, यूँ बोलो तो भी, तो ये एक रजिस्ट्रेशन का मौका और दे रहे हैं, तो एक दोहरा बेनिफिट हो गया। अभी या तो भीलवाड़ा आने का मौका है और ये दूसरा मौका और मिल गया कि क्लब मतलब फाउंडर क्लब में सदस्यता का मौका। अब इसमें एक बेनिफिट तो अभी जो तत्काल वाला है वो मैं आपको अनाउंस कर देता हूँ, बाद के बेनिफिट तो और आते ही रहेंगे। तत्काल वाला बेनिफिट ये है,
राज दरवाज़ा बंद आवाज़।
जैसा कि मैंने बोला है, जैसा कि मैंने बोला है कि साल में तीन चार इवेंट ऐसे ऐसे ही इवेंट अच्छे वाले तीन चार इवेंट होंगे ही होंगे, जिसमें रेस्ट्रिक्टेड एंट्री रहेगी, मतलब जो ओपन टाइप के नहीं, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री यानी कोई क्वालिफिकेशन करके आए, कोई पीक्यूसी का प्रोग्राम हो गया कि अपना वीरांगना का प्रोग्राम हो गया या डायमंड क्लब का प्रोग्राम हो गया या या इस तरह के जो भी प्रोग्राम होंगे वो तीन चार प्रोग्राम होंगे। तो ये जो क्लब मेंबर होंगे, अगर ये फरवरी इवेंट में नहीं आ पाते हैं, इनमें से मेंबर तो बन गए लेकिन इवेंट में नहीं आ पाए, तो उनको भविष्य में एक प्रोग्राम में आने का पात्रता उनकी कायम हो जाएगी। वो किसी भी बाद के किसी एक प्रोग्राम में आ सकते हैं और उनको जो चीजें इसमें प्रोवाइड की जा रही कंपनी की तरफ से वो उन प्रोग्रामों में उनको प्रोवाइड की जाएगी। तो एक लाभ तो तत्काल मिल रहा है कि उनको उस, और ये जो पात्रता है ना दो साल तक कायम रहेगी। उदाहरण के लिए मान लो एक राधेश्याम है और राधेश्याम ने बीस हजार परचेज वॉल्यूम कर लिया है अक्टूबर नवंबर दिसंबर में मिलाकर, और लेकिन वो फरवरी वाले इवेंट में नहीं आ पाया और बाद में भी एक साल तक नहीं आ पाया, तो भी अगले एक साल तक जो और प्रोग्राम होंगे उनमें भी उसकी पात्रता बनी रहेगी। इतना एक अच्छा तो ये बेनिफिट मैं अभी बता रहा हूँ ताकि किसी को ये मलाल नहीं रहे कि यार मैं कर तो सकता हूँ लेकिन मैं अभी नहीं जा पा रहा हूँ, तो अभी नहीं जा सकता हूँ। तो ये एक जो आपका फील्ड का एक जो मैटर ये भी चल रहा होगा ना कि कोई टिकट नहीं मिल रहे हैं, कोई नहीं आ पा रहे, कोई नहीं आना चाहते, किसी का क्या कारण, किसी का क्या कारण है, या कोई बहुत बड़ी तैयारी करना चाह रहा था उसको लगता है कि इतने साथियों को तो मैं इस प्रोग्राम में कैसे लेके जाऊं, ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो उसके लिए वो भविष्य के मौके। तो अब अपने को क्या करना है कि इस क्लब को बहुत ज़्यादा प्रमोट करना है और इस क्लब में ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को सदस्यता दिलानी है। मतलब अब ये दिसंबर तक टारगेट पूरे करने के दो कारण हो गए हमारे पास। पहले एक ही कारण था कि ये सेलिब्रेशन प्रोग्राम फरवरी का, अब दो कारण हो गए। जो दूसरा वाला कारण पहले वाले पे भी भारी पड़ता है मेरे ख्याल से। इसको अगर अपन ओवरऑल समझेंगे तो अब आ जाते हैं दूसरी बात पर।
दूसरी बात यह है कि जब इतनी सब कुछ हो रहा है, इतनी तैयारियाँ हो रही है हाँ, हम सब भी बहुत मेहनत कर रहे हैं, फ़ील्ड में भी पूरी मेहनत की जा रही है, ये और माहौल बना हुआ है, सब कुछ बढ़िया है, श्रेष्ठ है, उत्तम है, तो इसको पिनों के रूप में लाभ लेना भी जरूरी है, ग्रोथ के रूप में, पिनों के रूप में। तो हम सब मिलके जो बचे हुए दिन है उसमें हम ज्यादा प्रमोशन करेंगे पिनों का, रॉयल्टीज का, नई रॉयल्टी का, एजुकेशन के माध्यम से, प्रमोशन के माध्यम से, अपने अपने स्तर पर आप कैसे प्रमोट कर सकते हो, कैसे आप प्लानिंग कर सकते हो अपनी टीम के साथ बैठ के, काउंसलिंग करो, प्लानिंग करो, किसकी कौन सी पिल लानी है, कौन सी नीचे वाइटल लाने हैं, क्या करना है, और पूरा फोकस अपने जैसे कई बार फोकस प्रोग्राम चलाए, पहले अपने चलाया मिनिमम खरीदी ढाई हजार का चलाया, फिर भीलवाड़ा चलो आगे बढ़ा का चलाया, तो ये हमारे फोकस से चीजें फलीभूत हो रही है। अब जो बचे हुए पंद्रह सोलह दिन है उसमें फोकस प्रोग्राम रहेगा हमारा नई रॉयल्टीज की बाढ़ लाना, नई रॉयल्टीज की बाढ़ लाना, मतलब हमारे को, और वो करना ही करना है, क्योंकि आ, मौका ये कहता है, मौका ये कहता है कि जब इतना सब कुछ हो रहा हो तो उसका लाभ पूरा लेना चाहिए हमें, हमें ऐसी रणनीति बना चाहिए, बनानी चाहिए, हमें उस तरह से काम करना चाहिए कि हम उसका पूरा लाभ लें, और अभी से इससे सुंदर मौका का इंतजार हमें करना नहीं चाहिए। अभी मेरी मंशा जो है ये है कि अपन दिसंबर में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस करें सिस्टमेटिक वे में, गलत तरीके से तो करने की बात है ही नहीं अपने, जरूरत भी नहीं है गलत तरीके से करने की। सिस्टमेटिक वे में दिसंबर में एक अच्छी परफॉर्मेंस करें हम सब मिलकर, और जनवरी से उसको फिर एक कुछ और अपन फोकस प्रोग्रामिंग करेंगे बढ़िया मिलजुल कर। मतलब पूरा अभी मेरे लगातार कोर साथियों के साथ मीटिंग्स हो रही है और हम सब लोग पूरी तरह से तैयार हैं, या कह सकते हैं कि हम सब कुर्बान है मतलब ये सब कुछ करने के लिए, क्योंकि मेरी लगातार मीटिंग हो रही है, मैं उस आधार पे ही कह रहा हूँ ऑन बिहाफ ऑफ देम। तो हम सब तैयार हैं, पूरा सिस्टम तैयार है, और हम सब आह्वान कर रहे हैं कि आओ आगे बढ़ो, आओ आगे बढ़ो, आओ रॉयल्टी लाओ, आओ टेक्निकल लाओ, आओ आगे बढ़ो। और मार्च तक हम जो है ना रिकॉर्ड हमें सारे ब्रेक करने हैं, पिछले कौन से रिकॉर्ड, सारी पिनों के जो हाईएस्ट पिने जो आ चुकी है ना अब तक, वो सारे रिकॉर्ड मार्च तक हमें ब्रेक करने। तैयारी हमें अभी से करनी पड़ेगी, दिसंबर से ही। हमें स्टेप थोड़े चढ़ने पड़ेंगे। हमें बहुत सारी रॉयल्टीज अभी लानी पड़ेगी। रॉयल्टीज से अपने आप नीचे बहुत सारे ग्रोथ आएगी आएगी, बहुत सारे वाइटल आएँगे, स्टार आएँगे, रॉयल्टीज आएगी और क्वालिफिकेशन का टेक्निकल का और रॉयल्टी की वजह से बहुत सारे टेक्निकल पिने भी आएगी। वो एक सिस्टम का पार्ट है, ऑटोमेटिक होगा। लेकिन हमें अभी फोकस करना है रॉयल्टी पर, क्योंकि फोकस प्रोग्रामिंग में क्या होता है कि एक शब्द पे आपको बात करनी होती है, उसकी वजह से ऑटोमेटिक वो चीज़ें होती रहती है। तो बाकी सोलह दिनों का जो नारा रहेगा, वो नारा है, नारा सुनने के लिए तैयार है आप सब? वो नारा है, पाँच बातों का करो प्रचार और रॉयल्टी के लिए हो जाओ तैयार। पाँच बातों का करो प्रचार, रॉयल्टी के लिए हो जाओ तैयार। पाँच बातें कौन कौन सी है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। पाँच बातों में सबसे पहली बात है इनएक्टिव साथियों को एक्टिव करना, अपनी लिस्ट निकाल कर उसमें से इनएक्टिव साथियों को एक्टिव करना। ये मैं आपको अभी तक की रणनीति में ये डिसाइड हुआ है कि इकतीस दिसंबर तक ये सिस्टम रहेगा, उसके बाद ये सिस्टम वापस पुराने सिस्टम में ट्रांसफ़र हो जाएगा। एक्टिव करने का जो भी तरीका है, ऐसा हमारा IT team भी ये बोल रही है कि ये सिस्टम को अब थोड़ा ड्रॉप करना चाहिए। मैंने कहा भाई दिसंबर तो पूरा चलाना पड़ेगा। तो इनएक्टिव साथियों को एक्टिव करना पहला पॉइंट, पहली बात। दूसरी बात है खरीदी जिनके अक्टूबर नवंबर, सितंबर अक्टूबर नवंबर में ज़ीरो जो चल रहा है, उस ज़ीरो को हटाकर उनको हीरो बनाने का अवसर देना है, तो यानी ज़ीरो हटाने का दूसरी बात। तीसरी जो बात है वो है ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को ढाई हज़ार परचेज वॉल्यूम करवाना, प्री डायमंड क्लब करवाना बड़ी संख्या में। सफलता का मज़बूत आधार मिनिमम खरीदी ढाई हज़ार, इसका ये जो नारा है ये, तो यानी ये सारा कवर किया हुआ है इसमें। चौथी बात आ जाती है आईएफसी, Inaugural Function क्लब की मेंबरशिप, या तो ऐसे बोल दो या भीलवाड़ा चलो आगे बढ़ो बोल दो, क्योंकि अभी भीलवाड़ा चलो आगे बढ़ो, मान लो भीलवाड़ा कोई नहीं आना चाहता है तो उसको फिर अपन उस तरीके से कन्वे कर सकते हैं। तो शायद आईएफसी वाला अपन स्लोगन काम में लेंगे तो हम ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं, ज़्यादा। तो ये हो गया चौथी बात। और पांचवी बात है, हमारी टीम में काउंसलिंग करके हमारे जितने भी एक्टिव साथी है उनका सबका लेवल चेंज करवाना।
पुराने लेवल पे कोई नहीं रहना चाहिए, पुरानी सीढ़ी पे कहीं नहीं खड़ा रहना है, अब एक सीढ़ी आगे सबको बढ़ना है। जो भी जितना भी लेवल चेंज हो पाए ना, कोई पिन का मान लो ठीक है, पिन चेंज नहीं होती है, उसको अपन पिन पे नहीं जाते हैं, लेकिन जो भी नवंबर में जो लेवल था, जो भी जितना बिजनेस था, उससे दिसंबर में एक स्टेप आगे होना चाहिए बिजनेस, ऐसा मैं क्लियर कर देता हूँ। तो ये क्योंकि हम सामूहिक बात कर रहे हैं ना, तो सामूहिक में वो बात करनी पड़ती है जो सामूहिक रूप से हो सकती है। तो सामूहिक रूप से ये तो इजी हो सकता है कि हर साथी जो नवंबर में बिजनेस था उससे एक स्टेप आगे का बिजनेस दिसंबर में लाओ। तो ये पांच बातें हो गई। तो पांच बातों का करो प्रचार और रॉयल्टी के लिए हो जाओ तैयार, ये नारा चलेगा अभी, फुल नारा यही ये चलाना, इसी पे काम करना है। तो ये दो बातें आज की विशेष मैंने बताई है, आईएफसी इनॉग्रल फाउंडर क्लब और दूसरा नारा बताया है कि पांच बातों का करो प्रचार और रॉयल्टी के लिए हो जाओ तैयार। तो इस पे हमें जम के काम करना है। जैसा अब तक पूरे आरसीएम परिवार ने साथ दिया है और फोकस प्रोग्रामिंग के हिसाब से काम किया है, उससे आरसीएम में बहुत अच्छी एक स्ट्रेंथ आ गई है, ताकत बहुत जबरदस्त आ गई है और इस ताकत का उपयोग करते करते हम कुछ न कुछ तो बड़ा कर लेंगे। तो अभी सभी साथियों से मैं यही आग्रह करता हूं कि जिस तरह से हमने फोकस प्रोग्रामिंग को महत्व दिया है, अभी भी हमें फोकस प्रोग्रामिंग को महत्व देना है और हम सबको नई रॉयल्टियों पे बहुत जबरदस्त काम करना ही करना है, करना ही करना है। ये हम सबके हित के लिए ये आरसीएम की परिस्थितियां पुकार पुकार कर हमें आह्वान दे रही है, हमारा जमीर हमें आह्वान दे रहा है, हमारा पूरा सिस्टम हमें साथ देने के लिए खड़ा हुआ है। हम सब एक तरह से पूरे हिंदुस्तान के आरसीएम परिवार को ये बुला रहे हैं कि आओ आगे बढ़ो, हम आपको सफलता की ऊंचाइयों की ओर ले जाने के लिए तैयार है। पूरा सिस्टम आपके साथ खड़ा है। और बस मैं लास्ट में ये बात जरूर कह देता हूँ कि ये जो भी मैं बोल रहा हूँ और जो भी तैयारियां हो रही है, ये अंतिम नहीं है, ये सारी तैयारियां दिसंबर तक के लिए है। अगर आपने दिसंबर में बात मानी और रॉयल्टियों पे काम किया इस नारे पे, तो जनवरी से मार्च तक के लिए हम बिल्कुल ये जो चढ़ाई चढ़नी है ना, जैसे एवरेस्ट पे चढ़ना शुरू किया तो ये चढ़ाई चढ़ने के लिए हम कुछ न कुछ बेहतर डिजाइन जरूर करेंगे। बस आपकी, क्योंकि जिसको चढ़ना है वो चढ़ने के लिए तैयार होना चाहिए, चढ़ाने वाला जब भी चढ़ा सकता है। तो मैं तैयार हूँ, यूएस की टीम तैयार है, बस आपके साथ की दरकार है। आप साथ देते जाओ, हाँ भरते जाओ, बात मानते जाओ और जो काम हम सबने डिसाइड किया वो करते जाओ। निश्चित रूप से, निश्चित रूप से पूरे सिस्टम की पूरी ऐसी एक खुशबू आ रही है, कुछ ऐसी ऐसी आवाज़ आ रही है जैसे अस्तित्व से कि अपन बहुत सारे साथियों की ज़िंदगी को अच्छा बना सकते हैं, ढेर सारी पिनें नहीं ला सकते हैं और मार्च तक आरसीएम के अब तक के पिनों के सारे रिकॉर्ड जो है ब्रेक कर सकते हैं। बस इस बात के लिए आप सबका पूर्ण साथ ज़रूर मिलेगा, मुझे पूरा भरोसा है जिस तरह से आप सब साथी काम कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय आरसी।